प्रिग्राम टॉप स्टोरी के साथ मैं हूँ आपकी में असमान मदिहा आबिद अली नासेन आपने हमारी प्रिग्राम टॉप स्टोरी की काविशे सब्जी मंडी के हवाले से गाहे बगाहे देखी होंगी लेकिन आज हिस्ट्री में तारीख में पहली मर्दबा ऐसा हुआ है कि दो दो वज़रा ने सब्जी मंडी का रुख किया और यहाँ पर आज अगर आप सफाई सुतराई का इंतजाम देखें तो आपकी आँके खुली की खुली रह जाएंगी यहाँ पे हम माजूद हैं लोगों से प्री प्रिग्राम हमने यह नि प्रिग्राम से पहले कुछ बात की है तो लोगों का कहना यह है कि आज सुब्जी मंडी आए तो ऐसा लगा कि हमने लिबर्टी मार्कीट का रुख कर लिया है इतनी सब्जी मंडी साफ सुतरी हमें तो नाजिन यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि जब सब्जी मंडी के अपर हम प्रिग्राम करते हैं तो लोग कहते हैं कि यह एक ऐसी मार्कीट है जहां सफाई नामुम्किन है तो आज यह मुम्किन क्यों हुआ सवाल नंबर एक यह था सवाल नंबर दो कि यहाँ पर हैक माफिया भी नजर नहीं आ रहा हमें वताखोरी भी नजर नहीं आ रही है हमें आरतियों के मसायल भी नजर नहीं आ रहे हैं तो आज ही यह अलादीन का चिराख कैसे आया आज ही यहां पर जो मसायल थे वो नजर क्यों नहीं आ रहे हैं इसके रावा आज के प्रिग्राम का अहम हिसा ये होगा कि सबजियों की कीमते महंगी कैसे होती है आज के अखबार में रोजनामा दुनिया में हमारे बहुती काबल कॉलीग हैं सिब्धुला चौधरी साहब उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट तैयार की है जिसे आज सुब आप ते अखबार में पढ़ा भी पर सटे बाजी की जाती है ये सटे बाजी कैसी होती है और ये जो सर्माया मार्कीट के तर्ज के तर्जियाकार है वो सबजी मंडी में बैट कर किस तरा से ये सटे बाजी करते हैं ये इनकिशाब भी हम आपको करेंगे बंडियों के ये माहिरीन मुल्क में जरीज नास के ज जियादा करते हैं जी हाँ ये इसी तरह चार एलिमंट्स ऐसे हैं जिनको मिला के बताया जाता है बनाया जाता है कि सब्जिया फल की कीमत क्या होगी उसमें सबसे पहले तो ये होता है कि जरी जनास के जेरे काश्ट रगबा मजमूई पैदावार खपत और इसके लावा फीक स कि जननी चार एलिमंट्स को मिला के सब्जियों और फलों की कीमतों का नियुञा जाता है लेकिन आलु के साथ इस मर्दमा क्या हुआ कैसान किस तरह से साल का शिकार हुए आलु की कहानी भी हम आपकर बताएंगे कि आलु की क्यमत है वो मार्किट में मार्किट में तो 20 अब 25 रुपे है लेकिन जब किसांग से 5 या 6 रुपे किलो आलो खरीजा जाता है तो किसांग की रीट की हड़िक किस तरह से तूट जाती है ये भी आपको बताएंगे हमारे साथ इस सब्सक्राइब मौजूद है जिनकी रिपोर्ट आज हमने आपको दिखाई है हमारे साथ मौज में खुशाम मदीत कहते हैं हम आगे चलते हैं और हम यहां पर थोड़ी सी आपको सब्सी तिका देते हैं क्यक्ट्रक्स यहां पे आचके हें टेंदर आना है तो हम वो रास्ता खाली करके जरा आगे की जानेब चलते हैं चले नाजिन गुफ्टुगों के सलसले का आगास कर लेते हैं आज दो दो वज़रा के यहां पे आने से आपको क्या फील आई बिसमिल्ला रहमानुराहीम पहले तो ममूल के मताबक ही होती है यहां वास जो वजीर आत है वो सब्सक्राइब और कहां रहेंगे मंडी छोटी है दूसरे नंबर पे जो मंडी आपकी नहीं भी बन रही थी वह भी मैं अपने बच्पन से सुन रही हूं नहीं मंडी यह भी हम सुनते आ रहे हैं लेकिन मरानहा ने भी लान किया है कोई सारे आड़ती इस पर मुत्व पर जगह ही नहीं है सोदा उतारने की क्योंके पहले चांद आड़ती होते थे साथ 65 आड़ती होते अभी 700 के करीव मारकी कमेटी ने लसंस बना कि दी है जो भी बंदा बाहर से आता है नहा काम करने वाला काम तो वह करेगा लेकन सोदे के लिए उसको जगा चाहिए जगा हम यही करते हैं कि जो मंडी में मसलना देखो जो गंद बगारा है यह सफाई होनी चाहिए आज मनिस्टर साब ने बोला है जो सफाई वाली जो कॉमपनी है ना हम इसको रिजक्ट करते हैं हम नई कॉमपनी को ठेका देंगे जो इसको मंडी में सफाई करेगी सफाई में यह कि के से शेहरियों को अच्छा सोदा साफ सुथरा मिलना जाहिए। ये तो आम भी बोलतेया देखो Iम भी मार्केट में रहते हैं। हम Рइन यह को जोजğaै के जहां पर नहीं जो दूतियों वाली को बिलकुप ठीक है के जाहने होती है और तो उसको जब हम पहनते हैं जाके अपना स्यष्ट टर्ने के लिए उतना अपर नीचे कलिन ही नहीं है सबसे पहले तो यहां पर जो ड्रेन है वो साफ होनी चाहिए उसके बाद जो मेन होल के जो डखने है जिन के जिन पर रोज हजारों गारियां जो है गुजरने वारी गिरती है तब दीली आपको बेहतरी दिखाओं यह ज़रा आप व्यू साइट भी होएगा भाई क कि आज नीचे ही रखी हैं सब्जियां लेकिन अच्छा लग रहा है देखके के नीचे खीचर नहीं है और गाएं का गोबर नहीं है गाएं का यूरिन नहीं है थोड़ी से बेतरी हमें नजर आई है आज यहां पर माल आना है यहां पर माल बिकना है यहां पर आगर आप कहन न वो तर लिबर्टी मार्कमेंट में हो सकती है, यहां पे नहीं हो सकती यह जो बात थी, यह मुझे भी अपने प्रोग्राम में सुनने को मिले हैं कुछ नाकिदीन ने कहा कि आप सब्जी मंडी की सफाई के पीछे पड़े हैं सब्जी मंडीयों में सफाई नहीं हुआ करती, तो आज कैसे हो गई सफाई यह अच्छी बात की आपने, सब्जी मंडीयों में सफाई होती है, लेकिन आक्शन के बाद होती है नादिन अब जब बात ये कर लेते हैं, जो प्रोग्राम के एपड़ाया में मैंने आपका बताई थी कि जो सब्जीयों के रेट्स है, वो उनका तायन की सरह से होता है और एक टैग लाइन जो आपने सब्जीयों की कीमतें ज्यादा कैसी होती है तो सिब्गे साब को आप शामले गुफ्तू को कर लेते हैं सिब्गे साब वो कहते हैं चार अनासर मिलते हैं तो बनता है मुसल्मान तो वो ये चार अनासिर मिलते हैं तो सबजी की कीमत कैसे महंगी होती है उसका हम अगर दूसरा पहलू देखें तो वो क्या होगा जी बिलकुल मदिहा हम थोड़ा सा इस पे आने से पहले थोड़ा सा इसका बैक्राउंड भी हम बता दें तो सब 15-20 दिन से हम आलू के वाले से जो क्रैश कर गई है मार्किट और जो बहरान चल रहा है इस पे हमने प्रोग्राम भी किये वजीर जरात को भी हमने इसके साथ लिया अपने प्रोग्राम में डिसकस किया आज का तादा तरीन यह थी कि उसमें पूरा एक वैल्यू चेंड डिसकस किया है कि एक जो एगरी कल्चर परडियूस है जो जराई जिनस है वो अपनी पैदा अपना पैदा होने से मार्किट में आने तक तोक रिटेल पर चून की सता पर जब आती है और जब एंड कंजूम तो ना ना बोलें आप ऐसाने ना करें आरती माफिया कैसे होता है देखो एक मंडी में जिमीदार लेके सोदा आता है आरती का काम में हजारां बंदे खड़े होते हैं जिसने बोली डालनी है उसके नाम सोदा तीन कार देना है आगे जिमी जाके दुकानदार ने बेचना ज कि भी माशाला खुश पुशा की नदर आ रही है उनकी आलत नदर आ रही है और यहां पर जो आर्दी है वो फटे पराने कपरे पहन के आज़ें यहां पर ऐसे नहीं है है ऐसे नहीं है मेरी बाव सुनो मैं गुबी की बात करता नहीं हो सकता है उसके पास एक करपया नहीं होता तेरा सूर पे कैसे हो जाता है आर्टी ने कहा था दोर में कैसे हो सकता है स्वाल ही पैंदा नहीं हो सकता है कि दामने चोड़ें तो फृष्टे वजू करते हैं यह तो यही कहने है जो इसका जो इसका जो इसका जो अग्री कल्चर प्रड्यूस नाइटी सैवंटी नाइन का जो एक्ट है उसके नीचे जितने एस अपी लिखिया ने बताएं यह पूरे कर रहे हैं उसके मेरे से पूछा भीने आप से पहले बात यहां पर प्रवेश जुलाई साब के टैम में यहां पर इन्हों ने एक कमपनी बनाई थी दारा बनाया था पैमको और उसके मनसूर आथफिन जो इना था वो उसका चेर्मेन बना था तो इन्हों ने का था कि हमने जो किसान लेकर सब्दी आएगा ना उसको हम बाहर बचुआ देंगे आपके पास नहीं आएगा हमने का आपना शोग पुड़ा करने जब वो आए आ के जिमीदार ने अपना माल बेचा तो उसने का के मुझे नगट पैसे चाहिए यह सुने दरा बात आप कहते है ना आडती माफिया उसने का मुझे नगट पैसे चाहिए किसी के पास नगट पैसे नहीं थे हमारा दिल है इनका पैसे किसानों का साल करें अब करें साल करें के पास आए आप करें आके पास करें नहीं ही एक सवार सुन लिजे एक सवार सुन लिए इसी कौन सी बात है एक सवाल सुन लेजिए सबसाब इसका जवाब में आपसे जाना चाहते हैं इसलिए देते हैं ना कि उनको उसके जिन्स का उसकी त्वाय करते हैं मक्रम दीना जागे या लोग उसकी घमी या खुशी में पैसे देते हैं सिबसाब सावाल मेरा ये है किसान हमारे मुलके जो किसान है क्या वो बाूंडीड लेबर है ये तो खुद इत्राफ कर रहे हैं जोईद इजाजा सब कहा रहे हैं कि उनके करमे को खुशी आड़ा、 को घमी आज़े वो हमसे पैसे लेते हैं अबने उनको पैसे दे के बाउंड किया होता है वो खुद कहने है वारी बाउंड लेबर चार साल पहले चार साल लेता है बीज के पहले आठ सो आठ जार रपे की बोरी ती डालू की ना ठीक है यह तो कुमत को चाहिए ना कितनी खपत है हमारे मुलक में कितना आलू लगना चाहिए दूसरी चीजी में तो लगना चाहिए मैं तो लगना चाहिए जब आलू कम कौया इदा किमत वहुदा और गुजिश्टा दो हफते पहले जो किसानों ने माल रोड ब्लॉक कर रखे दो दिन तक उसमें आलू की कीमत पांच रुपे फी किलो थी तो नाजीन अगर किसान से पांच रुपे फी किलो आलू खरीदा जा रहा है तो आपकी और मेरे घर 2800 रुपे 2500 किलो क्यूं जा रह यहां आजीसाब जो भी बंदा है का बोली डालेगा वह अलू लेजाएगा आगे जाके धकान दरुपे काट्रूल करना हकुमत का काम हमारा काम नहीं है मारा काम है यहां अक्शन सूदा बेज़ देना किसान के साथ इस तरह की सलूक होता रहेगा तो हमारे मुलक में किसान का बेटा किसान बनना चाहेगा जिस तरह आज कुर्केटर का बेटा कुर्केटर बनना चाहता है और देखिए ना कुमत को चाहिए ना ज्य को एक अप्जार आख फुल दस मीने बाए न मेने और दोकिटी बैक तीकिर कर दार किया क्या कर सकत का जब फसल जैदा होगी तो इतने के एक बिक 네 बाद ये कि फसल ज्यादा हो नहीं है कम हो नहीं इनकी अदा दुश्मार इनकी टिप्स पे होते हैं अब तीन चार माँ बाद जब रम्दान आएगा तो लिमू देखिए का जिस जीज की तलब वह बिल्कुल बे काबू हो जेगी ऐसी होगा लिकिना रम्दान के आते ही टिमा करते हैं करजे देते हैं उनके साथ कमिट्मेंट होटी बुग पर भाई ये रीजन बताएं ना एक एक इंसान झिसने जमीन का सीना चीर दिया एक इंसान जिसने मटी से सोना पाईदा कर दिया वह इस तैसल का शिकार क्यों है इसका जवाब देवाब को ना असल मैं खूद क बैंती हैं करते हैं ये करते हैं हमने मैं अर्थी ब सब्सक्रण कर सकता है कोई और सकता हुआ ना काभू करना जो मगाई का रहा देखें आर्थि अगर उसकी गाड़ी किसान की आएगी वह पांच लाग की बिकेगी उसकी 25,000 या 15,000 बीस हजार कमिशन बनेगी जब उसकी गाड़ी एक लाग रुपर की बिकेगी आगे उसकी 3000,500 कमिशन बनेगी ये चीज अगर किसान किस भी लेंगे उसके बचे कपड़े भी लेंगे उनसे सारी मार्कीट में मीडिया की बात कर दिया किसान नहीं बचेगा तो क्या हकूमत बचेगी लाजिम है कैसे बचेगी निकाल देंगे एकुमत का काम है ना हбаर की र्यास्तों में पना मकाम पड़ाना का पोता उसा है ना हम्हें ऐसान चैसी ऑफ़ सब एक्सपोर्ड करते हैं मिडली को देखे देखो ना नहीं हमारी ओवी नहीं डिला रही जो एर पोड़ में चले जाए सब करप्शन है कुछ भी नहीं है एरपोड के खोले ना मिडली इसको दे हमारे मुसलमान कंट्रिया साब है यह अलू दर जाए इदर आलू बैनल कौाम सता पर ही इसके रेट्स डाउन हैं यह सिरफ पाकिस्तान में नहीं है इंडिया में चले जाएं इंडिया में यह अगर यह चीज़ हम तासुर देना चाहेंगे किसान को जिमीदार को आड़तियों ने मार दिया यह आड़ती खुद मरे हुए हैं अगर उसको पैसे नहीं आएं जाना चाहिए अभी मिनिश्टर साब ने बोला कि कितने टान आम आलू उठा रहे हैं मना आलू अठाएं आलू देखो लो मंडी में आके आप खरीज सकते हैं जो मर्जी बंदा आके खरीज सकता आरती इनों तो आक्शन करनी होती है यहां तो ब्लैक नहीं कर सकता आरती दे एक साल में एक फसल है इसको हम पूरा साल कोल्ड स्टोरिज में भी रख सकते हैं गौर्मिंट अगर गंदुम खरीद रही है तो यह एक अच्छे रेट पर जिमीदारों को 10 रुपे या 8 रुपे उसके खेद से उठा लें आलू और कोल्ड स्टोरिज में कर लें और उसको जैसे बाई कैना रमजान में महिंगा होगा रमजान में इतवार बजारों में बेच लें मार्कीटों में बेच लें तो कसान भी बच जाएगा और चालिस लाग टन गंदुम खरीजती है पंजाब को मत और 130 जो है ना वो उस पर अरब रुपे की लाकत से यह खरीदी जाती पंजाब को मत के बजट से एक लिए जाती है इस सारी केंपेंट के दौआन ये छे हफते की कंपेंट हो थी उसमें बार बार यही लफ़द इसमाल किया जाता कि किसानों को आर्टी ओल मिडल में से बचाने के लिए एकूमत ही एकदाम कर रही है ठीक है ना आदें किसान की हमने रावास हुन बने हैं चोटी सी ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हमने आर्टियों की आवास भी बनी है औरमनी के जो ताजरान हमने इनकी भी आवास बनी है कि यहां पर कोई हो गाई नहीं जो कि आवाज मैंने बनने हैं आर्तियों को और सब्जी मंडी के ताजरान को क्या मसले हैं और शेहरियों को क्या मसाइल है यह ब्रेक के बाद डिसकस करेंगे हमारे साथ रहिए